नमस्कार।
नमस्कार। एक ताजगी, एक एहसास, एक खूबसूरती, एक आस, एक आस्था, एक विश्वास, यही है एक नए दिन की शुरुआत। दोस्तों, नए दिन की शुरुआत हो चुकी है और हमारे कार्यक्रम Bihar-Bihan की मैं प्रज्ञा सिंह।
नमस्कार, wonderful morning to all my lovely viewers. बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने मॉर्निंग लाइव शो Bihar-Bihan में और प्रज्ञा के साथ आज मैं हूँ प्रेरणा। नए दिन की शुरुआत हो चुकी है। आज दिन है सोमवार। जी हाँ, वीकेंड्स के बाद यानी शनिवार और रविवार के दिन आज ये वीकेंड है। सोमवार वीकेंड का अंत हुआ, यानी कि हम वीकडेज में आ चुके हैं। सोमवार का दिन व्यस्तता भरा दिन होगा आज। हम उम्मीद करते हैं कि आपका ये पूरा दिन खुशगवार गुजरे और बेहतर गुजरे। चलिए आइए, हम आपके सामने आ चुके हैं, हाजिर हो चुके हैं और आगाज़ करते हैं अपने कार्यक्रम का। और कार्यक्रम की शुरुआत जब हम करते हैं, हमारी ये कोशिश होती है कि हम आपके साथ कुछ बेहतर, कुछ अच्छा साझा करें। तो सर्वप्रथम हम आपके साथ साझा करते हैं अनमोल वचन, महापुरुषों के द्वारा कहे गए अनमोल कथन, जिनका हम अपने जीवन में अगर इस्तेमाल करें या अपने जीवन में हम उन्हें उनके कथनों को आत्मसात करें तो उसका प्रभाव हमारे व्यक्तित्व पर पड़े और हमारा व्यक्तित्व निखरे। आइए नजर डालते हैं आज के अनमोल कथन पर।
डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने कहा था, मैं इस बात को स्वीकार करने के लिए तैयार था कि मैं कुछ चीजें नहीं बदल सकता।
आज हमारे साथ मौजूद हैं बेहद खा, खास मेहमान। आज हमारे साथ मौजूद हैं Ved Parkash सर। सर, आप हैं उप महानिदेशक आकाशवाणी केंद्र पटना। आप 33 वर्षों से आकाशवाणी एवं दूरदर्शन दोनों में कार्यरत हैं।
और हमारे आज के जो अगले मेहमान हैं, जिन्हें हमने आमंत्रित किया है आज के ख़ास दिन पर, आप हैं निदेशक अभियंत्रिकी दूरदर्शन केंद्र पटना, श्री Chandrashekar जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है। बीते तेईस वर्षों से आप निरंतर सेवा दे रहे हैं दूरदर्शन केंद्र पटना में और प्रसार भारती में। आप दोनों ही खास मेहमान का बहुत बहुत स्वागत है। आ, हम आज विश्व रेडियो दिवस मना रहे हैं सर, और तेरह फरवरी आज का दिन निर्धारित हुआ, दो हज़ार बारह से इसकी शुरुआत हुई। आ, लेकिन अगर बात करें कि रेडियो की, तो रेगिनाल्ड फिंडेसन ने चौबीस दिसंबर उन्नीस सौ छह में सबसे पहले रेडियो की शुरुआत की थी और तब से लेकर के ये सफ़र जारी है। सबसे सशक्त माध्यम है रेडियो संचार का, और रेडियो बदलते वक्त के साथ रेडियो भी बदलता गया, लेकिन अपनी प्रासंगिकता को उसने वैसे ही बरकरार, मजबूती से बरकरार रखा। एक वो दौर था सर जब हम आ, हमारे घर में लिविंग रूम में अगर ट्रांजिस्टर हुआ करता था या रेडियो सेट हुआ करता था तो वो वो पूरा परिवार बहुत समृद्ध कहा जाता था। और इसी प्रकार रेडियो ने अपनी आ, कहते अपनी प्रासंगिकता बरकरार रखी और आज रेडियो की आज भी उतनी अहमियत है। बदलते वक्त के साथ रेडियो बदल रहा है। आ, हम आज एक छः सिक्स इंच के स्क्रीन पर हम सिमट कर पूरी दुनिया रह गई है, लेकिन फिर भी रेडियो अभी भी उतनी ही मजबूती के साथ स्थापित है। अब पूरी दुनिया सिमटती जा रही है, मोबाइल होती जा रही है। Chandrashekar सर, आपसे सबसे पहले जानना चाहेंगे कि आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे।
आज World Radio Day है। इस अवसर पर मैं सबसे पहले DD बिहार के सभी दर्शकों और रेडियो के जितने लिसनर हैं उन सभी को बहुत बहुत बधाई देता हूँ। जैसा आपने कहा कि तेरह फरवरी को हर वर्ष रेडियो दिवस मनाया जाता है, तो इसकी शुरुआत किस तरह से हुई और क्यों तेरह फरवरी को ही चुना गया, इसके बारे में दो बातें बताना चाहता हूँ। तेरह फरवरी 1946 को ही यूनाइटेड नेशन रेडियो शुरुआत हुई थी, तो इसीलिए यूनेस्को द्वारा यह निर्णय लिया गया कि हम तेरह फरवरी को World Radio Day मनाएंगे और 2012 से इसकी शुरुआत थी। 2011 में यूनेस्को और जितने भी रेडियो के ब्रॉडकास्टर थे, जितने भी उसके सदस्य थे, सब में एक सहमति बनी कि तेरह फरवरी को हम लोग World Radio Day मनाएंगे। अब रेडियो के जहाँ तक प्रसंग प्रासंगिकता की बात है तो रेडियो विश्व का सबसे पुराना संचार माध्यम है। टीवी के जब शुरुआत भी नहीं हुई थी उस समय सारा का सारा संचार हो, आपका इंटरटेनमेंट हो, एजुकेशन हो, वो रेडियो के द्वारा ही होता था। रेडियो आज भी इसीलिए प्रासंगिक है कि रेडियो को सबसे सस्ता माध्यम, सबसे पोर्टेबल माध्यम, आप जहाँ भी जाएं रेडियो को साथ ले जा सकते हैं।
बिल्कुल।
और रेडियो ने बदलते जो टेक्निकल इवोल्यूशन है उसके साथ अपने को अडॉप्ट किया है। आज रेडियो रेडियो पे उपलब्ध है, ट्रांजिस्टर पे उपलब्ध है, मोबाइल पे उपलब्ध है, आपके टीवी सेट पे उपलब्ध है, यहाँ तक कि आपके डिजिटल वॉच पे भी उपलब्ध है।
हम्म।
और रेडियो पे हर तरह के कार्यक्रम होते हैं, चाहे वो इंटरटेनमेंट का हो, चाहे वो रनिंग कमेंट्री हुआ, क्योंकि आपका इंडिया में क्रिकेट का जो कमेंट्री है वो आप देखती होंगी कि रेडियो पे ज़रूर से ब्रॉडकास्टिंग होती है उसकी।
हम्म।
साथ ही साथ रेडियो का जो एक लोकल रेडियो स्टेशन होता है, काफ़ी सारा लोकल रेडियो स्टेशन का नेटवर्क है इंडिया में भी और विश्व में, जिसमें कि जो सरकार के डिफरेंट कार्यक्रम होते हैं, जो कि जन सुविधाओं के कार्यक्रम होते हैं, जन कल्याण के कार्यक्रम हैं, उनको उनके तक जो है पहुंचाना होता है।
जी।
तो लोकल रेडियो स्टेशन के माध्यम से उस लोकलाइज पॉपुलेशन को टारगेट किया जाता है और उनको सूचनाएं पहुंचाई जाती है, जिससे कि वहाँ के लोग जो हैं सरकार के विभिन्न कार्यक्रमों का लाभ ले सकें।
जी।
तो रेडियो रेडियो हमेशा से प्रासंगिक रहा है और आगे भी प्रासंगिकता इसकी बनी रहेगी।
सर बिल्कुल सर। सर मैं Ved Parkash सर आपसे पूछना चाहूँगी कि जैसा सर ने कहा कि रेडियो ने अभी भी अपनी जो छवि है वो बरकरार रखी हुई है और वो ट्रस्ट है वो अभी भी लोगों के बीच बना हुआ है और आगे भी रेडियो हमेशा बरकरार रहेगा।
जी।
तो वो जो ट्रस्ट है, वो जो विश्वास है लोगों का रेडियो के प्रति, वो उसके बारे में हम कुछ जानना चाहेंगे सर कि किस तरीके से रेडियो काम करता है लोगों के लिए।
सबसे पहले तो मैं आज के इस दिन पे हमारे महान वैज्ञानिक मार्कोनी जी को अपना नमन करना चाहूँगा, जिनके आविष्कार के कारण आज हम लोग यहाँ पे बैठ के रेडियो दिवस पर चर्चा कर रहे हैं। रेडियो का आविष्कार उनके द्वारा किया गया था। ये रेडियो देखिए, ये सर्वसुलभ माध्यम है। जैसे कि आज हमारी ज़िंदगी जो है मोबाइल हो गई है, तो उसमें आप जैसा कि अभी Chandrashekar जी ने बताया कि रेडियो आपकी घड़ी तक पहुँच गया है, तो इसलिए आप हमेशा जहाँ भी हैं, जिस जगह पे, जिस स्थिति में आप चाहें तो रेडियो से कनेक्ट हो सकते हैं। आपने जैसे पहले देखा होगा कि विविध भारती पे हमारे जो आर्मी के जवान हैं उनके लिए विशेष कार्यक्रम किए जाते थे। उसका मेन कारण ये था कि जो सीमा क्षेत्रों में जहाँ बहुत रिमोट लोकेशन पे वो रहते हैं, वहाँ उनके पास रेडियो का सिग्नल ही पहुँचता है, तो वहाँ उनके लिए मनोरंजन और सूचना दोनों का साधन रेडियो शुरू से रहा और अभी भी बना हुआ है। दूसरी बात यह है कि जो बहुत रिमोट जगह है, बहुत से ऐसे क्षेत्र मिल सकते हैं जहाँ पे लोग, मान लीजिए बिजली की सुविधा भी अगर नहीं है, वहाँ के लोग भी रेडियो का जो प्रोग्राम है वो सुनते हैं, क्योंकि आमतौर पर जो रेडियो सेट होते हैं वो बैटरी से चलते हैं। तो इसकी पहुँच और बहुत ही सस्ता माध्यम है, उसके कारण हर आदमी उससे जुड़ पाता है, इसके कारण इसकी प्रासंगिकता कभी ख़त्म होने वाली नहीं है। ये पहले भी थी और अभी भी बनी रहेगी।
जी। आ, सर जानना चाहूँगी आप दोनों से भी ये कि एक वक्त था जो आकाशवाणी की एक विशेष जो धुन है, बहुत सारे लोगों का ये अभी भी कहना है कि उनके सुबह की शुरुआत उसी धुन से हुआ करती थी। अ, सुबह के साढ़े पाँच बजे, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो पाँच या पाँच बजे या साढ़े पाँच बजे, अ, मैंने अपने दादाजी को भी जब वो रेडियो ऑन करते थे उनकी सुबह की शुरुआत वैसे हुआ करती थी। तो वो आवाज़ अभी भी हमारे जहन में कौंधती है और वो वाकई में अभी भी वैसे ही आवाज़ उसी मधुरता के साथ लोगों के दिलों और जहन में कायम है।
बिल्कुल बिल्कुल।
सर जानना चाहूँगी कि बहुत लंबी शुरुआत, मतलब काफ़ी पहले इसकी शुरुआत हुई, तब से लेकर के अभी तक बहुत सारे बदलाव आए और रेडियो निरंतर बदलाव कर रहा है ताकि लोगों तक सुलभता से वो पहुंच पाए और सरकार की जो योजनाएं हैं, वो तमाम सूचनाएं हैं या फिर शिक्षा हो, मनोरंजन की बात करें, एक स्वस्थ मनोरंजन को वो रेडियो परोस रहा है। सर ये जानना चाहूँगी कि अगर हम बात करें हमारी सरकार की, गवर्नमेंट की, प्रधानमंत्री जी की अगर मैं बात करूँ तो मन की बात उनकी आती है, उन्होंने सबसे पहले ये पहल की, इसकी सबसे पहले शुरुआत की थी महात्मा गांधी जी ने। उन्होंने पहली और आखिरी बार रेडियो पर अपनी बात रखने की पहल की और तब से लेकर वो प्रक्रिया अभी तक जारू जारी है। तो आम जन जन तक पहुंचने का ये जो प्रयास रेडियो कर पा रहा है, तो रेडियो के लिए ये कितना चुनौतीपूर्ण है, क्या बताना चाहेंगे आप?
जैसे अभी आपने कहा कि कुछ लोगों के दैनिक जीवन की शुरुआत ही होती थी रेडियो से, तो मैं आपको एक बहुत हाल का एक अपना अनुभव बताऊं। मुझे सुबह सुबह एक हमारे श्रोता का कॉल आया और उन्होंने कहा कि सर आज जो सुबह आपकी शुरुआत हुई है उसमें जो अनाउंसर महोदया थी उन्होंने शनिवार कहा, जबकि आज रविवार है। तो मैंने कहा ठीक है, भूल बस, बोले नहीं ठीक है, उन्होंने माफ़ी भी मांग ली और बाद में उसको तो आप सोचिए कितने ध्यान से लोग उन चीज़ों को सुनते हैं। मतलब उनके लिए वो एक बार गलती होना, वो कहते हैं रेडियो में ऐसा हम लोग नहीं मानते कि इस तरह की गलतियां हो, हो सकती हैं। और दूसरी चीज़ है कि इस बार का जो हमारा World Radio Day है, इसको यूनेस्को ने रेडियो एंड पीस का ध्येय वाक्य दिया है कि मतलब रेडियो की जो है शांति स्थापना में क्या भूमिका होती है उसको हाईलाइट कर, करने के लिए। आप देखिए आमतौर पे जब स्थानीय कोई किसी तरह की समस्या होती है, कई बार जो दंगे या आपसी झगड़े हो जाते हैं, तो उसमें भी सरकार रेडियो के माध्यम से लोगों को जो अफवाहें फैल रही होती हैं उसके उसको काउंटर करने के लिए सही सूचना पहुंचाती है, जिससे आम आम जनता में सही सूचना हो और लोग अफवाहों के चलते किसी तरह का कोई हिंसा या इस तरह की गड़बड़ी नहीं करें। उसी तरह से जो है जो हमारा इंटरनेशनल रिलेशन है, आप देखिए आज के युग में जो है इंफॉर्मेशन वार एक बहुत बड़ी हथियार है दुश्मनों के हाथ में, चाहे वो आपके अंदर के हों या बाहर के हों। तो उनको काउंटर करने के लिए भी हमारे यहाँ रेडियो से उसका पूरा उपयोग किया जाता है। और उसके लिए सरकार ने अभी जो हमारे बॉर्डर एरिया में जो कवरेज होते हैं उसको जो है मजबूत किया जा रहा है और सीमा सुरक्षा बल के सहयोग से उनके कैंपस में रेडियो स्टेशन लग रहे हैं, जिससे कि जो भी बाहरी देश या, या कोई हमारे आंतरिक दुश्मन कोई अफवाह फैलाए उसको हम काउंटर करें।
जी जी
और अभी बिहार में जैसे आपको बताना चाहूँगा कि नरकटियागंज, बथनाहा, सीता सीतामढ़ी, ये सब बॉर्डर पे अभी हमारे रेडियो स्टेशन चालू हो चुके हैं।
सर। जी सर। सर जैसे आपने आ, बात की सुरक्षा के, के इससे लेकर के तो तो सुरक्षा में किस तरीके से रेडियो पहुंचता है और किस तरीके से काम करता है, जैसे जो कि आम जनता पे आ, उसका एक अच्छा प्रभाव पड़े और
देखिए, आजकल सोशल मीडिया के दौर में जहां सोशल मीडिया की बड़ी उपयोगिता है, वहीं पे उसके कुछ दुष्प्रभाव भी हम लोग देख रहे हैं। लोग उसका प्रयोग जो करके अफवाहें फैलाते हैं, गलत सूचनाएं देते हैं और उसकी वजह से जो है फिर आम जनता में अशांति फैलती है। तो लोगों को अभी भी भरोसा है कि आकाशवाणी से अगर कोई सूचना या कोई खबर दी जा रही है तो वो पूरी तरह से प्रमाणिक होगी। तो बहुत बार जब इस तरह की अफवाहें फैलती हैं तो लोग रेडियो के माध्यम से उसको सुनिश्चित करते हैं कि ये सही बात है या गलत बात है, और उसमें जो है हमारी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि आकाशवाणी से हम लोग कोई भी खबर जब तक उसको प्रमाणिक नहीं कर लेते हैं तब तक कभी भी हम जनता के बीच उसको नहीं ले जाते।
बिल्कुल, विश्वसनीय संचार की अगर हम बात करें तो एक ही नाम जहन में आता है, वो है रेडियो। Chandrashekar जी, आपसे जानना चाहूँगी कि अब अगर हम रीचेबिलिटी की बात करें तो मात्र एक रेडियो ही ऐसा है, चाहे आपदा हो या कोई भी इस तरह की प्राकृतिक आपदा आ जाए, शायद हम टेलीविज़न ना देख पाए, अखबार हम तक ना पहुंच पाए, इंटरनेट ना काम करे, लेकिन रेडियो अपना काम कर, करता है। मैं चाहूँगी इसके बारे में आप विस्तार से हमारे दर्शकों को बताएं कि ये रेडियो के लिए कितना चुनौतीपूर्ण है और कितने संघर्ष के बाद रेडियो ये सब कुछ संभव कर पा रहा है।
आपका प्रश्न बहुत ही अच्छा है। जो इस बार का World Radio Day है, जैसा कि Ved Parkash जी ने बताया कि इसकी थीम है रेडियो एंड पीस, और पिछले साल का जो World Radio Day था इसकी थीम थी रेडियो एंड ट्रस्ट। तो ये क्यों रेडियो के साथ ट्रस्ट जो है शब्द जुड़ता है, इसके दो कारण हैं। एक तो रेडियो के जो भी कार्यक्रम हैं, चाहे वो भारत के रेडियो के कार्यक्रम हो या अन्य देशों के रेडियो कार्यक्रम हो, उन पे लोगों का एक जुड़ाव होता है, एक ट्रस्ट होता है। उनको लगता है कि जो कार्यक्रम आ रहे हैं, जो सूचनाएं आ रही हैं, वो ट्रस्ट है, उन पर विश्वास किया जा सकता है। दूसरा है रेडियो की रीच। उनका रीच जो है काफ़ी ट्रस्टेड होता है। रेडियो का एक नेटवर्क है, चाहे वो चाहे वो एफएम नेटवर्क हो या मीडियम वेव का नेटवर्क हो या सेटेलाइट रेडियो हो या इंटरनेट रेडियो हो, और पहले एक शॉर्ट वेव रेडियो भी हुआ करता था, शायद आप लोगों ने सुना होगा।
जी।
तो इन सारे माध्यमों के द्वारा रेडियो अपने दर्शकों तक, अपने लिसनर्स तक पहुंचता था, और चाहे किसी भी तरह की आपदाएं आए, रेडियो के सिग्नल ज़रूर से पहुंचते थे। इसीलिए जब प्राकृतिक आपदाएं आती हैं, जहां पर कि टीवी कार्य नहीं करता, इंटरनेट ख़त्म हो जाते हैं, पावर सप्लाई ख़त्म हो जाते हैं, वहाँ पे सरकार के द्वारा या अन्य जो संस्थाएं होती है उनके द्वारा यदि कोई सूचना प्रसारित करनी है, जिनको कि जो लोग फंसे हुए हैं उस आपदाओं में, तो एक रेडियो ही एक ट्रस्टवर्दी माध्यम है जिनके द्वारा पहुँचाए, सूचनाएं पहुँचा सकते हैं। दूसरा, भारत के संदर्भ में यदि हम देखें तो भारत का काफ़ी काफ़ी बड़ा एरिया कोस्टल एरिया होता है।
और भारत के जो मछुआरे हैं, उस उस बेल्ट के मछुआरे वो समुद्र में जाते हैं, जहाँ कि उनको विभिन्न चुनौतियों का सामना करना पड़ता है। और उनके पास मेन लैंड से कम्युनिकेशन का कोई माध्यम नहीं होता है, क्योंकि वहाँ पे मोबाइल नेटवर्क भी नहीं होता है, टेलीविज़न आप नहीं देख सकते हैं। तो इसीलिए उनको जो सूचनाएँ दी जाती हैं वो रेडियो पर डिपेंडेंट होते हैं पूरी तरह से सूचनाओं के लिए। और उसी रेडियो के माध्यम के द्वारा उनको पता होता है कि कब तूफान आने वाला है या इस तरह की प्राकृतिक आपदाएं आने वाली हैं, या जो मछलियां हम पकड़ रहे हैं उनका आज क्या बाज़ार में भाव है या क्या इम्पोर्टेंस है। तो रेडियो का काफ़ी सारा उपयोग भी होता है और प्राकृतिक आपदाओं के क्षेत्र में या जब वार सिचुएशन होता है तो उस समय जो हमारे, जैसा कि सर ने कहा कि जो बॉर्डर पे हमारे जवान हैं उनके पास भी संचार का एकमात्र ट्रस्टवर्दी माध्यम जो है वो रेडियो है। तो रेडियो के द्वारा उनको भी सूचनाएं पहुंचाई जाती है या उनका जो एक मोनोटोनस लाइफ होता है उसमें इंटरटेनमेंट भी चाहिए आपको, तो वो रेडियो एक उस उस कमी को पूरा करता है।
जी सर। सर जैसा कि आपने बोला कि रेडियो अभी भी इस तरीके के काम कर रहा है और फ़ौज के लिए चाहे किसी के लिए भी, चाहे आप गांव हो, रेडियो की रीचेबिलिटी है। तो ऐसे में सर अगर कहा जाए तो किस तरीके से जैसे डिज़ास्टर हो रहे हैं या फिर कभी भी कुछ ऐसी आपदा आती है तो सोशल मीडिया है वो कभी वो कभी काम नहीं करती है या इंटरनेट काम नहीं करती है, लेकिन रेडियो ही एक ऐसा माध्यम है जो कि चलता है। तो आने वाले वक्त में हम क्या कुछ देख सकते हैं रेडियो में? जैसे अभी प्रधानमंत्री जी ने मन की बात शुरू की तो उसमें उन्होंने, क्योंकि उसकी एक एक माध्यम है रेडियो गांव-गांव तक पहुंचाने का, तो इस तरीके से आगे हम क्या देख सकते हैं रेडियो में सर?
इसमें देखिए, पहले तो मैं बता दूं जो विस्तार है रेडियो का, आकाशवाणी का, आ, मैं आपको कुछ डाटा बताऊं जो हमारे शायद बहुत दर्शकों के भी जानकारी में नहीं होगा।
जी।
अभी वर्तमान में आकाशवाणी के 470 सेंटर पूरे देश में कार्यरत हैं और आकाशवाणी द्वारा जो है 23 भाषाओं में प्रसारण होता है और सिर्फ 23 भाषाओं नहीं, करीब करीब 150 से ज़्यादा बोलियों में ये सुविधा उपलब्ध है। तो आप सोचिए कि एक जो बिल्कुल रिमोट जगह का रहने वाला आदमी है, ज़्यादातर लोगों के साथ समस्या ये होती है कि वो अपनी भाषा में ही चीज़ों को ठीक से समझ पाते हैं। तो हर एक छोटे ट्राइब के लिए, जैसे नॉर्थ ईस्ट में छोटी छोटी ट्राइब्स हैं जिनकी अपनी भाषाएं या बोलियां हैं, उनमें भी आकाशवाणी से प्रसारण होता है और उससे उन्हें एक अपना जुड़ाव लगता है कि ये हमारी भाषा में ये सूचना हम तक पहुंच रही है। पीछे जो कोरोना काल जब आया था तो जो भी सूचनाएं सरकार द्वारा दी जा रही थी, आकाशवाणी उसको हर क्षेत्र में स्थानीय भाषा में उसका प्रसारण कर रहा था। दूसरी चीज़, आपने जो आगे की बात कही तो अभी वर्तमान में भी सरकार ने बहुत बड़ी योजना रखी है जिसमें कि रेडियो का और आगे प्रसार किया जाएगा, नए स्टेशन लगने हैं, जो पुराने हैं उनको बदला जाएगा, जिससे कि वैसे तो 99% से ज़्यादा कवरेज है आकाशवाणी की देश में, लेकिन प्रयास ये होता है कि 100% वो कवरेज हो और कोई भी आदमी उस पहुंच से बाहर नहीं रहे।
अगर हम बात करें तो रेडियो विश्व स्तर पर स्थापित है, लेकिन अगर हम अपने रेडियो की बात करें यानी फिर यानी कि हम आकाशवाणी पटना की बात करें तो आज से 75 वर्ष पूर्व तत्कालीन सूचना और प्रसारण मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के द्वारा आकाशवाणी पटना का उनके कर कमलों द्वारा इसका उद्घाटन हुआ था और हम उसका आज हीरक जयंती हम मना रहे हैं। मैं चाहूँगी कि आप इसके बारे में हमें ज़रूर कुछ बताएं।
देखिए, 26 जनवरी 1948 को आकाशवाणी पटना की शुरुआत हुई थी, जिसे आपने बताया, और तब से एक 75 वर्षों का एक लंबा सफ़र आकाशवाणी ने तय किया और उस दौरान हमारे जो भी श्रोता हमारे साथ जुड़े रहे उनका भी मैं बहुत आभार व्यक्त करना चाहूँगा और धन्यवाद देना चाहूँगा, क्योंकि ये 75 वर्षों की यात्रा उनके सहयोग के बिना संभव नहीं थी। शुरुआत इसकी एक मीडिया वेव ट्रांसमीटर से हुई थी, कम पावर के, बाद में एक सौ किलोवाट का मीडिया वेव ट्रांसमीटर लगाया गया। उसके बाद यहाँ विविध भारती का प्रसारण प्रारंभ हुआ। आज के समय में रेनबो का भी प्रसारण यहाँ से होता है। तो स्थानीय स्तर पे तीन चैनल हम चलाते हैं। इसके बाद जो है आकाशवाणी का जो पिछले कुछ ऐसे कार्यक्रम रहे हैं जो आज भी लोगों के मन में बसे हुए हैं, और इस हीरक जयंती वर्ष में हम लोगों का प्रयास है कि लोगों को वो जो हमारी यात्रा पचहत्तर वर्षों की उन्होंने हमारे साथ की है उसको एक बार फिर से याद दिलाया जाए।
जी।
तो कुछ पुराने जो कार्यक्रम बहुत लोकप्रिय थे उनका भी दोबारा से प्रसारण किया जाएगा और उसके अलावा बहुत सारी नई चीज़ें भी हम जो है इस हीरक जयंती वर्ष में प्लान कर रहे हैं और इसमें दर्शकों की सहभागिता भी होगी, क्योंकि हम स्टूडियो से निकल के बाहर भी कुछ कार्यक्रमों की योजना बना रहे हैं।
चर्चित रहे। जी बिल्कुल। अ, मैं जान मैं चाहूँगी आपसे जानना, Chandrashekar जी आपसे जानना चाहूँगी कि हम बहुत सारी बातें कर रहे हैं कि सर रेडियो की अगर हम बात कर रहे हैं तो हमने जैसे नेचुरल डिज़ास्टर की बात की कि कुछ भी ऐसी आपदा आती है लेकिन रेडियो काम करता है। सर अगर हम कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक की बात करें, लद्दाख की बात करें, हर जगह रेडियो स्थापित है, रेडियो को लोग सुन रहे हैं। मैं ये जानना चाहूँ कि आने वाले दिनों में क्या नए प्रयोग होने जा रहे हैं रेडियो के साथ, ताकि ये जो रेडियो जिस प्रकार से मजबूती से अभी स्थापित है इसमें और मजबूती आए, तो किस प्रकार से तकनीकी रूप से रेडियो और सशक्त होने जा रहा है, कुछ बताना चाहेंगे?
रेडियो जो है बदलते समय के साथ अपने को बदला है, चाहे वो कार्यक्रम का क्षेत्र हो या तकनीकी पहलू हो। कार्यक्रम में पहले की आप बात पहले जाएं, आज से 30-40 साल पहले जाएं, तो जो लोकल कार्यक्रम हुआ करते थे, लोकल एक मंडली होती थी, रेडियो क्लब होते थे, तो उनसे जुड़े हुए कार्यक्रम जो है बनाया जाता था और, और, और उसका प्रसारण होता था। आज चूँकि जो लिसनर वर्ग है वो बदल गया है और मोबाइल से ज़्यादा कनेक्ट होता है, तो इसीलिए जो आज के जो डिफरेंट म्यूज़िक है, कंटेम्प्रेरी म्यूज़िक है या एजुकेशन है आपका, आज लोग ज़्यादा अपने करियर ओरिएंटेड होते हैं, तो उस तरह के कार्यक्रम बनाए जाते हैं और, और उसका प्रसारण किया जाता है। जहाँ तक उसके टेक्निकल सब्जेक्ट की बात है, तो रेडियो का एक वास्ट नेटवर्क होता है टेक्निकल, जिसमें कि डिफरेंट तरह के ट्रांसमीटर्स होते हैं। वो आपका terrestrial mode of wave transmission होता है, जिसमें कि मैंने पहले भी चर्चा की कि तीन तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं, जैसे मीडियम वेव जो कि हमारा सबसे पुराना माध्यम है ट्रांसमिशन का, और मीडियम वेव ट्रांसमीटर की सबसे बड़ी खासियत ये है कि इसके कवरेज एरिया काफ़ी लंबा होता है। आपके पास यदि 100 किलोवाट का ट्रांसमीटर है तो आप करीब करीब 400-500 किलोमीटर तक आप अपने वेव को पहुंचा सकते हैं। मतलब अपने कार्यक्रम को 400-500 किलोमीटर दूर जो लिसनर बैठे हुए हैं, श्रोता बैठे हुए हैं, उनके तक पहुंचा सकते हैं। दूसरा नेटवर्क है एफएम का। एफएम नेटवर्क एक लोकलाइज नेटवर्क होता है जिसका कि कवरेज एरिया 30-40 किलोमीटर से लेकर 60-70 किलोमीटर तक होता है। तो इसीलिए एफएम में जो प्रसारण किया जाता है उसमें दो तरह के प्रसारण किए जाते हैं, एक तो नेशनल प्रसारण होता है और दूसरा एक लोकल प्रसारण होता है।
हम्म,
तो रेडियो से हम इसीलिए कनेक्ट कर पाते हैं क्योंकि हम जिस तरह के, जिस टेस्ट का कार्यक्रम चाहते हैं उस टेस्ट का कार्यक्रम वहाँ प्रसारण किया जाता है। लोकल डायलेक्ट का होता है, जो कि टीवी में यह संभव नहीं है।
हम्म,
भारत को आप देखें तो भारत में काफ़ी विविधता होती है, भाषाएं अलग अलग हैं, फिर उन्हीं भाषाओं में डायलेक्ट होते हैं। तो जैसा कि Ved Parkash जी ने जो है चर्चा की कि नॉर्थ ईस्ट में काफ़ी सारे डायलेक्ट हैं, तो हर जो लोकल रेडियो स्टेशन होता है नॉर्थ ईस्ट में, लगभग मतलब 50 किलोमीटर के डिस्टेंस पर एक लोकल रेडियो स्टेशन होता है, वहाँ उसी डायलेक्ट में वहाँ के कार्यक्रम प्रसारित किए जाते हैं। तो वहाँ जो लोग होते हैं अपने को कनेक्ट करते हैं और उनसे उनका एक भावनात्मक संबंध जुड़ा हुआ होता है। तो इन सारी चीज़ों को देख करके रेडियो के कार्यक्रम का निर्माण किया जाता है। अब जहाँ तक अंतर्राष्ट्रीय दर्शक वर्ग है,
सर मत
हम्म,
तो अंतर्राष्ट्रीय दर्शक तक भी, श्रोता तक भी हम पहुँचते हैं। हमारा शॉर्ट वेव का पहले ट्रांसमिशन होता है, जो कि अब सैटेलाइट रेडियो या नेट रेडियो के माध्यम से, क्योंकि वहाँ जो हमारे सपोज भारत के लोग जो विभिन्न देशों में रहते हैं, उनका भी अपने क्षेत्र के क्षेत्र की जो भाषा होती है, कोई मिथिला के हैं, कोई अंगिका के हैं, कोई मगही के हैं या कोई तमिल है, तेलुगु हैं, तो वो चाहते हैं कि हमारी भाषाओं में क्या हो रहा है, क्या कार्यक्रम हो रहे हैं या क्या सूचनाएं हैं, उन पर उनका ज़्यादा विश्वास होता है।
जी सर, बिल्कुल सर। सर, आप दोनों से जानना चाहूँगी कि जैसा आपने बोला कि जो रेडियो है वो विदेश तक पहुंच रहा है और काफ़ी कुछ रेडियो में जो एक बृहत रूप से रेडियो का काम है, तो ऐसे में क्या कुछ चैलेंजेस आता है सर जो कि आप लोग बताना चाहेंगे कि अगर रेडियो, क्योंकि आप डिफेंस में भी रेडियो काम कर रहा है, आम जनता के लिए भी रेडियो काम कर रहा है, हर जगह रेडियो का एक एक छवि है, तो ऐसे भी रेडियो के कुछ चैलेंजेस और जो घटता ऑडियंस बेस भी आज के ज़माने में हो गया है, उस पर किस तरीके से काम किया जाता है सर?
देखिए, सबसे बड़ा चैलेंज तो जैसा मैंने कहा कि सोशल मीडिया के प्रसार के बाद उसका उपयोग और दुरुपयोग दोनों देखने को मिलता है।
जी।
और आज के टाइम में सोशल मीडिया की वजह से सूचनाएं बहुत तेज़ी से फैलती हैं। अब सूचनाएं तेज़ी से फैलती हैं, अगर वो सही हैं तो ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर वो गलत है और अफवाह है और उसको किसी गलत उद्देश्य से फैलाया जा रहा है तो वो बहुत फिर ख़राब है सोसाइटी के लिए। तो उस केस में जो है लोग फिर, क्योंकि आपको दस लोग सूचनाएं दे रहे हैं और आपको ये पता नहीं चल रहा कि इसमें सही कौन है गलत कौन है, तो उसके लिए फिर रोल रेडियो पे आते हैं। रेडियो से उनको पता है कि जो विश्वसनीय होगा, जो प्रमाणिक सूचना होगी वही आएगी। तो इसमें रेडियो की भूमिका जो है बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। दूसरा, जैसे अभी Chandrashekar जी ने बताया जो रेडियो के पहुंच की बात है, मैं इस अवसर पे दर्शकों को बताना चाहूँगा कि सरकार की एक कम्युनिटी रेडियो स्टेशन की योजना है, जो कोई शिक्षण संस्थान या एनजीओ जो है अपने स्तर पे मंत्रालय से लाइसेंस लेकर के खोल सकते हैं। और हमारे यहाँ बिहार में भी कई कम्युनिटी रेडियो सेंटर अभी खुले हैं। अभी बहुत हाल में ही हाजीपुर में एक शुरू हुआ है। इसमें क्या होता है कि वो स्थानीय स्तर पे, मान लीजिए कि उस एरिया से वहाँ की खेती से संबंधित हो, या जैसे अगर कोई विश्वविद्यालय है तो अपने विश्वविद्यालय में वो लगा करके और उस पर एजुकेशनल प्रोग्राम अपने चला सकते हैं। इस तरह की सुविधा है। तो मैं चाहूँगा कि हमारे बिहार से भी लोग इसमें आगे आएँ और आगे मंत्रालय से जो है अपना नियमित लाइसेंस लेकर के और शुरुआत करें। इससे जो है रेडियो की पहुंच जो है स्थानीय स्तर पर लोगों के बीच में और ज़्यादा बढ़ेगी।
जी। Ved Parkash जी, आपका तैंतीस वर्षों का अनुभव रहा है, आप तैंतीस वर्षों से बीते तैंतीस वर्षों से सेवा दे रहे हैं और Chandrashekar जी आप बीते तेईस वर्षों से दे रहे हैं। दो दशक तीन दशक की अगर मैं बात करूँ, एक बहुत लंबा अरसा, बहुत लंबा सफ़र होता है। मैं अब आपसे आपके अनुभव जानना चाहूँगी, हमारे दर्शकों के साथ आप अपने अनुभव साझा करें। वो कौन सा ऐसा कार्यक्रम या कौन सी ऐसी घटना जो आपके जहन में अभी भी रेडियो से जुड़ी हुई ताज़ा है, तो क्या बताना चाहेंगे आप दोनों? बारी बारी से मैं जानना चाहूँगी। पहले मैं Chandrashekar जी आपसे जानना चाहूँगी, आप कुछ हमारे साथ साझा करें।
Ved Parkash जी ने अभी कम्युनिटी रेडियो की चर्चा की, तो मैं अपने अनुभव इसी से शुरू करता हूँ।
जी।
मैं यहाँ के पहले रांची में था, तो वहाँ पे रांची यूनिवर्सिटी द्वारा एक कम्युनिटी रेडियो का स्थापना की जा रही थी, इसका नाम था रेडियो खांची, और मैं उससे काफ़ी नज़दीकी से जुड़ा हुआ था। एक एक वहाँ कमेटी बनाई गई थी वाइस चांसलर के नेतृत्व में, जिसका मैं एक सदस्य था। तो मैंने देखा कि वो उस एक कम्युनिटी रेडियो स्टेशन की स्थापना में करीब चार पाँच साल लग गए थे, जबकि फंड उपलब्ध था। तो जो चैलेंजेस की बात हो रही थी, चैलेंजेस ये थी कि किस तरह की रेडियो की स्थापना की जाए, उसका उसका प्रारूप क्या हो, हमें किस तरह के कार्यक्रम बनाने हैं, इन सभी चीज़ों में निर्णय लेने में समय लगता है। फिर प्रोक्योरमेंट कैसे किया जाए, टेंडरिंग कैसे की जाए, किसके द्वारा ली जाए जिससे कि रेडियो हमारा ठीक ठीक से चलता रहे। और जब ये बन के तैयार हुआ और अभी काफ़ी अच्छा प्रसारण वहाँ हो रहा है, जैसे जैसे कि मुझे सूचना है काफ़ी सक्सेसफुल एक माध्यम बन गया है रेडियो खांची रांची में। तो जैसा कि सर ने कहा, और मैं भी उम्मीद करता हूँ कि बिहार में भी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं या डिफरेंट गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हैं, वो इस दिशा में काम कर सकते हैं और एक कम्युनिटी रेडियो स्टेशन की स्थापना कर सकते हैं।
हम्म,
दूसरी बात, अपना निजी यदि कहें रेडियो के बारे में, तो मैं जब स्टूडेंट था, जब मैं तैयारी किया करता था या जब पढ़ाई करता था कॉलेज में, तो मेरी एक आदत थी कि रेडियो ट्रांजिस्टर, छोटी ट्रांजिस्टर होती थी जो कि एफएम में उसमें बजा दिया करता था और अपनी पढ़ाई करता था। उससे क्या होता था कि जो डिस्ट्रैक्शन होता है माइंड का, वो नहीं होता था। एक आप कोई मेलोडी बता दें और और अपनी अपनी आप पढ़ाई करें तो ज़्यादा वो फ्रूटफुल होता है।
हम्म, क्या बात है, बिल्कुल, बहुत सुंदर बात कही।
और रेडियो, इसीलिए रेडियो एक ऐसा माध्यम है जो कि आपको डिस्टर्ब नहीं करता है।
हम्म,
रेडियो के लिए आपको कोई अलग से समय निकालने की ज़रूरत नहीं है। आप अपना जो काम कर रहे हैं, चाहे वो महिलाएं खाना बना रही हों या स्टूडेंट पढ़ाई कर रहे हों या कोई भी अपना कोई काम कर रहा है, इसके साथ ही रेडियो बैकग्राउंड में बजता रहेगा और वो आपको कभी भी डिस्टर्ब नहीं करता, बल्कि लाभ ही देता है। इसीलिए रेडियो से आप ज़्यादा कनेक्ट करते हैं।
जी बिल्कुल। आ, Ved Parkash जी, अगर आपसे जानना चाहूँ तो आप क्या कहना चाहेंगे, आपने क्या अनुभव हमारे साथ साझा?
आ, मैं जब डिपार्टमेंट में आया उस समय मुख्यतः मीडियम वेव और शॉर्ट वेव प्रसारण ही था। एफएम की शुरुआत हुई थी और नए एफएम ट्रांसमीटर लग रहे थे। जैसे कुछ दर्शकों के मन में ये विचार भी आ सकता है कि अगर मीडियम वेव इतनी दूर तक जाता है तो फिर एफएम लगाना क्यों है। तो देखिए, दोनों का अंतर ये है कि पहले जो हम रेडियो सुनते होंगे, आप लोग भी सुनते समय ध्यान दिए होंगे, तो उसमें थोड़ी सरसराहट टाइप का, या अगर आसपास में कोई बिजली का कनेक्शन है तो कभी उसकी वजह से कुछ डिस्टर्बेंस आता है। जब एफएम आया तो एफएम ने इन सारी समस्याओं का समाधान कर दिया और उसकी आवाज़ जो है टेप रिकॉर्डर की तरह क्लियर थी। तो कहने का मतलब है कि इसकी पहुंच कम है लेकिन क्वालिटी बहुत अच्छी रहती है। मीडियम वेव में भी अब डिजिटल टेक्नोलॉजी लाई गई है तो उसमें भी बहुत सुधार हो रहा है। लेकिन ये पहुंच वाली बात जो है वो भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जैसे Chandrashekar जी ने कहा कि समुद्र में जो मछुआरे जाते हैं तो वहाँ तो कहीं रेडियो स्टेशन नहीं लगाया जा सकता, लेकिन अगर मीडियम वेव पे प्रसारण हो रहा है तो समुद्र के अंदर वो 100-150 किलोमीटर भी अगर चले गए हैं तो वहाँ भी उनको रेडियो में सिग्नल मिलता रहेगा।
तो मान लीजिए साइक्लोन आने वाला है या मौसम ख़राब होने वाला है, तो वो रेडियो में इसकी सूचना मिलने के बाद वो वापस लौट सकते हैं।
हम्म।
तो इस तरह से जो है इसकी उपयोगिता जो है ये इन सब चीज़ों के लिए हमेशा जो है रही है और रहेगी आगे भी।
आवाज़ से, कमेंट्री से हम पूरे हाल को हम अपने ज़हन में समा लेते थे और हम ये समझ जाते थे कि वाकई में पूरा चित्रण क्या है। वो हिंदी कमेंट्री की अगर हम बात करें, किस प्रकार से आंखों देखा हाल सुनाया जाता था और लोगों के दिलों दिमाग पर वो बातें छा जाती थी। किस प्रकार से रेडियो इतना प्रभावी था और इतनी मजबूती के साथ लोगों के दिलों पे अपनी जगह बना रहा था और अभी तक बना रहा है। कुछ बताना चाहेंगे उन दिनों के बारे में?
जी, उस समय का मुझे दृश्य याद आता है जब मैच चलता था और कहीं किसी दुकान पे रेडियो बजता रहता था, तो आप भीड़ देख के समझ जाएंगे कि वहाँ रेडियो बज रहा है और लोग सुनने के लिए जो है इकट्ठे रहते थे। और जो उस समय के हमारे कमेंटेटर थे, क्योंकि उनको अपनी बातों से ही श्रोता के मन में उस मैच की पूरी इमेज दिखानी होती थी।
हम्म।
मौसम कैसा है, मैदान कैसा है, वहाँ क्या चल रहा है, क्योंकि सिर्फ स्कोर नहीं बताते थे, वो पूरा एक चित्र आपके सामने रखते थे।
बिल्कुल।
और इसमें कुछ बड़े प्रसिद्ध नाम रहे, जसदेव सिंह जी थे, दो, एक दिलीप दोषी जी हुआ करते थे और भी और बहुत सारे लोगों थे। तो वो उस समय उनका एक सेलिब्रिटी जैसा स्टेटस था, हर आदमी जानता था कि ये कौन है। और मतलब उनके लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज होता था कि किस तरह से आपको आपके दिमाग में वही चित्र उतार दें जो वो अपनी आंखों से देख रहे हैं।
हम्म।
और उसकी मतलब लोग चलते हुए भी रेडियो पे कमेंट्री सुनते रहते थे वो। और आज भी हम तो देखते हैं कि लोग जैसे गाड़ी में चलते हुए जो जिनको जो भी खेल पसंद है तो गाड़ी में अपना चलते हुए भी कमेंट्री सुन रहे हैं। ये चीज़ें दूरदर्शन के में संभव नहीं है, क्योंकि आपको देखने के लिए एक जो है आपका कंसंट्रेशन चाहिए वहाँ पे। तो ये इन वजहों से जो है रेडियो कमेंट्री की आज भी बहुत पॉपुलैरिटी है और अभी भी जो भी मैच होते हैं उनकी कमेंट्री जो है नियमित रूप से जो है रेडियो से प्रसारित की जाती है।
हम्म।
सर, मतलब ये रेडियो एक यंत्र नहीं, एक इमोशंस है
बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल।
जो लोगों से के साथ जुड़ा हुआ है। और बात की जाए सर आ, आ, कि रेडियो की आ, अभी पचहत्तरवां साल मना रहा है, तो क्या कुछ कुछ नया कुछ कर रहा है पटना केंद्र इस दिवस पे?
देखिए, अभी जैसे बिहार में हमारा जो आकाशवाणी का नेटवर्क है उसमें पटना के अलावा चार मुख्य केंद्र हैं आपको, दरभंगा, भागलपुर, पूर्णिया और सासाराम। इसके अलावा आज की डेट में 20 हमारे रिले सेंटर कार्यरत हैं, मतलब कुल मिला के 25 सेंटर चाल, चल रहे हैं और आने वाले समय में इनकी संख्या और बढ़ने की संभावना है। इसके अलावा जो है कार्यक्रमों में भी हम लोग समय के अनुसार जो है परिवर्तन करते हैं। और आज जैसे कि पहले Chandrashekar जी ने बताया कि बहुत सारे बच्चे अपने करियर को लेकर के तैयारी करते रहते हैं, तो उससे जुड़े हुए भी बहुत सारे कार्यक्रम हमारे यहाँ से चलते हैं। और एक आप बहुत पॉपुलर प्रोग्राम है, वो अवतार कोचिंग द्वारा चलाया जाता है, जो कि जो प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी से संबंधित है। और इस तरह के और भी बहुत सारे कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। तो कहने का मतलब है कि हम अपनी श्रोताओं की आवश्यकता के अनुसार उसमें लगातार परिवर्तन करते रहते हैं, लेकिन कुछ पुरानी चीज़ें भी हैं जो कि बहुत लोगों को पसंद है, तो हमें उसका भी ध्यान रखना पड़ता है। जैसे पुराने कई एक लोहा सिंह करके नाटक कभी रेडियो पे प्रसारित होता था, और आज भी मैं जब कहीं बाहर जाता हूँ, लोगों से मिलता हूँ, तो पुराने लोग उसको याद करते हैं और कई लोगों का अनुरोध रहता है कि उसको एक बार दोबारा से चलवा दिया जाए।
जी, बहुत अच्छी बात आपने कही कि लोगों का जो विश्वास है और लोगों की जो रुचि है वो आप अभी भी वाकई में बरकरार है और कुछ पुराने ऐसे कार्यक्रम हैं उन पर भी लोगों की रुचि अभी तक बरकरार है। Ved Parkash जी, आपसे जानना चाहूँगी कि हम अगर पटना दूरदर्शन की बात कर रहे हैं, चर्चा चल रही है, मैं चाहूँगी बिहार में जो इसका जो संचाल है, रेडियो का जो संजाल है, जो इसके इस के नेटवर्क की जो कनेक्टिविटी है, उसके बारे में आप कुछ बताएं कि ये किस प्रकार से काम कर रहा है और कैसे दिन ब दिन ये सशक्त होता जा रहा है।
हमसे अच्छा ठीक।
जी Chandrashekar जी, आपसे जानना चाहूँगी।
हाँ, बिहार के बारे में तो इन्होंने बताया कि बिहार में आकाशवाणी पटना के अलावा आपका आकाशवाणी भागलपुर, आकाशवाणी दरभंगा, आकाशवाणी पूर्णिया और आकाशवाणी सासाराम काम करते हैं। ये सारे जो केंद्र हैं यहाँ पे कार्यक्रम का निर्माण होता है। उस क्षेत्र के जो कार्यक्रम हैं या जो उस तरह की कि वहाँ के लोकल डायलेक्ट हैं, वहाँ के एग्रीकल्चर हैं, लोकल एग्रीकल्चर, वहाँ के लोकल टैलेंट हैं, तो उनसे संबंधित कार्यक्रम का निर्माण किया जाता है। और आकाशवाणी पटना जो है यहाँ पे न्यूज़ समाचार का संकलन और संपादन जो है आकाशवाणी पटना से ही होता है। इसके अलावा सरकार का एक फोकस है कि हमारा एफएम का रीच को बढ़ाया जाए। पहले एफएम केंद्र काफ़ी लिमिटेड नंबर में हुआ करते थे। अब पिछले दो तीन सालों से लगभग सभी ज़िलों में एक एफएम प्रसारण केंद्र बना हुआ है, जिसका कि एक लोकल रीच होता है करीब 15 से 20 किलोमीटर के, जो कि वहाँ के शहरी पॉपुलेशन है और शहर के आसपास का भी जो एरिया है वहाँ पे एफएम के कार्यक्रम के, की प्रसारण होती है। एफएम में मूलतः दो तरह का कार्यक्रम प्रसारण किया जाता है, एक तो है विविध भारती और दूसरा है एफएम रेनबो का। एफएम रेनबो दिल्ली से प्रसारण होता है और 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 विविध भारती भी दिल्ली से ही होता है प्रसारण। तो जैसा विविध भारती के बारे में आप लोग और हमारे दर्शक लोग जानते होंगे कि विविध भारती काफ़ी पॉपुलर कार्यक्रम रहा है। पहले बिनाका गीतमाला जो अमीर सयानी जी हमारे होस्ट किया करते थे, आप लोग भी शायद जानते होंगे, काफ़ी पॉपुलर हुआ करता था। एक समय होता था, उस समय पर सभी लोग, चाहे गांव के हों शहर के हों, रेडियो खोल करके सुनने के लिए बैठ जाते थे। और इतना पॉपुलर हुआ करता था कि दिन भर उस बिनाका गीतमाला में या सिबाका गीतमाला उसका नाम बाद में हुआ था, कौन से गाने बजे थे उस पर चर्चाएं हुआ करते थे। मुझे भी याद है, मैं उसमें स्कूल में पढ़ता था और जो हमारे होस्ट थे उस समय के अमीर सयानी जी, उनका एक इस तरह का लहजा था गीतमाला को प्रेजेंट करने का कि जो आज भी जो उस समय के लोग हैं उनके दिल में बसा हुआ है।
जी। जी बिल्कुल।
और और हमारे अमीर सयानी जी एक लीजेंड के रूप में उभर करके आए हैं।
हम्म।
जहाँ तक आज के जो प्रेजेंटर की बात है, बदलते परिवेश के साथ लोगों ने अपने को बदला है। आज रेडियो जॉकी के रूप में रेडियो प्रेजेंटर स्थापित हुए हैं और इंडिया में भी काफ़ी सारे पॉपुलर रेडियो जॉकी हैं जिनसे लोग अपने को कनेक्ट करते हैं और उनका प्रेजेंटेशन इतना अच्छा होता है कि लोगों को एक लगता है कि उनकी आवाज़ सुन करके हमारा दिन आज का बन गया।
हम्म। बन गया। बहुत सुंदर बात आपने कही कि वाकई में ऐसा हो रहा है और लोगों के दिलों में रेडियो अभी भी कायम है और मुझे लगता है ताउम्र रेडियो ऐसे ही दिलो जहन में कायम रहेगा। Ved Parkash जी, जानना चाहेंगे आपसे कि गवर्नमेंट जो है, सरकार भी हमारी रेडियो के विकास और विस्तार में निरंतर बहुत सारे काम कर रही है, प्रोत्साहित कर रही है, अपने स्तर पे भी बहुत सारे प्रयास कर रही है। मैं जानना चाहूँगी कि इस पर और क्या सरकार के द्वारा किया जा रहा है, कुछ बताना चाहेंगे रेडियो के विस्तार और विकास के लिए?
नहीं, सरकार की अभी कुछ ही दिनों पहले एक स्कीम घोषित की है जिसमें प्रसार भारती के लिए जो है एक योजना लाई गई है, जिसमें हमारे यहाँ बिहार में भी जो है तीन चार नए एफएम सेंटर लगेंगे और जो स्टूडियो वगैरह पुराने हैं उनका भी जो है नवीनीकरण किया जाएगा। दूसरा है कि अब सारी चीज़ें चूँकि डिजिटल टेक्नोलॉजी आने के बाद से जो है, पुराने में हम लोग एनालॉग ट्रांसमिशन करते थे, तो अब डिजिटल टेक्नोलॉजी आने के बाद धीरे धीरे सारी जगह उसको अपग्रेड किया जा रहा है। जैसे टेप वाला सिस्टम अब ख़त्म हो गया है, अब सारी चीज़ें जो है सर्वर से ऑपरेट होती हैं, तो ये सब चीज़ मॉडर्नाइज हो रही हैं और उससे क्या होगा कि आने वाले दिनों में लोगों को और अच्छी क्वालिटी जो है प्रोग्राम की मिलेगी और कार्यक्रमों में भी उसी तरह से जो है समय के साथ जो बदलाव जरूरी है वो किए जा रहे हैं।
जी सर।
जी।
सर, काफ़ी कुछ मतलब रेडियो में काफ़ी कुछ नया देखने को मिलने वाला है, तो हमारे दर्शकों को सर, क्योंकि जैसा कि हमने कहा कि जो रेडियो का दौर है वो काफ़ी पुराने से लेकर अभी तक काफ़ी चलता आ रहा है, तो हमारे दर्शकों को कुछ कहना चाहेंगे?
जी। मैं सबसे पहले तो आकाशवाणी की तरफ से उन सभी का आभार और धन्यवाद करना चाहूँगा जो पचहत्तर साल से हमारे साथ जुड़े हुए रहे और मुझे पूरी उम्मीद है कि आगे की भी हमारा जो है यात, यात्रा इसी तरह से चलती रहेगी और हम उनके लिए जो भी ज़रूरी है उस तरह के प्रोग्राम जो है आगे भी उनके बनाते रहेंगे और हमारा संबंध इसी तरह और भी बेहतर होता रहेगा।
जी बिल्कुल, हमारा संबंध यूं ही और प्रगाढ़ होता जाएगा। Chandrashekar जी आप और Ved Parkash जी आप हमारे कार्यक्रम में आए, आपने अपना कीमती हमें वक्त दिया, इसके लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद।
और हमारी बातचीत हुई हमारे आज के खास मेहमान से।
धन्यवाद सर।
अब वक्त हो चला है आपको अलविदा कहने का, लेकिन जाने के पूर्व आप बखूबी जानते हैं कि हम आपसे ये गुजारिश करते हैं कि आप अपने विचार और सुझाव हम तक ज़रूर पहुंचाएं। इसके लिए आपको नोट करना होता है हमारा पता, तो फटाफट उठाए कागज़ और कलम, नोट करें हमारा पता। हमारा पता है कार्यक्रम Bihar-Bihan, DD बिहार, दूरदर्शन केंद्र, फ्रेजर रोड, पटना आठ शून्य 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 एक। हमारा ईमेल एड्रेस है director D D K Patna at Gmail dot com.